जारखंड के भगवान हैं बिर्सा मुंडा जारखंड जनजात्यों की जमीन और संपत्ति को लेकर उन्नीस्वी सदी में यहां अफरात तफ्री का माहौल बन गया छोटा नागपुर में बाहर से आकर बसने वाले लोगों ने यहां रहने वालों की काफी जमीन हत्या ली जिसका व्यापक विरोध किया बिर्सा मुंडा ने उनकी अगवाई में दूसरी बार विद्रो अठारा सो अठानवे में शुरू हुआ और कई जगों पर जनजातियों को संगठित करके उन्होंने अपने पारंपरिक हथियारों के साथ अंग्रेजी हुकूमत का पूरी ताकत से विरोध किया बिर्सा को जिन्दा या मुर्दा पकड़ने के लिए उस समय पांच सो रुपियों का इनाम खोशित किया गया अंग्रेजी उने बेहत शातिर तरीके से तक्रीबन 32 मुंडा सरदार विद्रोहियों को बहला फुसना कर या जबरन आत्म समर्पन करने के लिए मजबूर किया और उन्हीं लोगों से बिर्सा के गुप्त ठिकानों का पता लगवाया बिर्सा गिरफतार कर लिये गए भीशन प्रतार्ना की वजह से वो जेल में ही बीमार पड़ गए और आखिरकार 3 जून 1900 को उनकी मौत हो गई बिर्सा मुंडा आज भी इन लोगों के लिए स्मिता के प्रतीक हैं जिन्होंने मानविय सम्मान और स्वशासन की अपराजे चेतना से समस्त जनजातिय समाज को प्रेरित किया